तो हेलो दोस्तों, आप सभी लोग फ़ोन यूज़ करते हैं। जितने लोग Android फ़ोन या फिर आईफोन यूज़ करते हैं, सारे लोग मोबाइल में एक चीज़ जो ज़्यादा हेट करते हैं वो है एड्स। एड्स आप कुछ भी ब्राउजिंग कर रहे हो क्रोम में या फिर दूसरे कोई ब्राउज़र में या फिर कोई वीडियो देख रहे हो, एड्स आते ही आते हैं और ये एड्स हमारे एक्सपीरियंस को बहुत ही ख़राब कर देता है। और अगर आप एड्स से परेशान हो गए हैं तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए और कैसे आप आपके Android फ़ोन में एड्स बंद कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर आप सिस्टम वाइड एड्स को ब्लॉक करना चाहते हैं आपके फ़ोन में तो पहला ऑप्शन आता है रूटिंग का, मगर रूटिंग एक एडवांस मेथड है एड ब्लॉक करने का और बहुत सारे फ़ोन में रूटिंग होता भी नहीं है और मैं आपको रूटिंग का रिकमेंड भी नहीं करूँगा। और दूसरा तरीका है Private DNS का। इस वीडियो में मैं एडगार्ड DNS server का यूज़ करके आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों, इसके लिए आपके मोबाइल में आपको सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको ढूंढना है Private DNS. अगर आपके सेटिंग्स में सर्च का ऑप्शन है तो यहाँ पे सिर्फ आप DNS सर्च करके Private DNS को ढूंढ सकते हैं, या फिर आप आपके मोबाइल में कनेक्शन एंड शेयरिंग ऑप्शन है, इसमें आप जाएंगे तो यहाँ पे देखिए Private DNS लिखा हुआ है। आपको Private DNS में जाना है। यहाँ पे ये ऑटो में रह सकता है या फिर ऑफ रह सकता है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे नीचे private DNS provider host name option है, इसमें आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको टाइप करने का जगह मिलेगा। यहाँ पे आप टाइप करेंगे, स्मॉल में सब करेंगे dns.adguard.com। इसको लिखने के बाद आप सेव ऑप्शन में करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं private DNS dns.adguard.com आ चुका है। इसके बाद आप बैक करेंगे और आप जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हैं उसको आप यूज़ करके देख सकते हैं कि एड ब्लॉक हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर आपके ब्राउज़र में एड ब्लॉक अभी भी नहीं हो रहा है तो एक बार आप गूगल क्रोम, आप अगर गूगल क्रोम यूज़ करते हैं, गूगल क्रोम का कैच फाइल क्लियर करेंगे। क्लियर करने के लिए आप गूगल क्रोम में प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे। यहाँ पे आपको ऐप इन्फो मिलेगा, आप ऐप इन्फो में जाएंगे, फिर नीचे आप देख सकते हैं क्लियर डेटा लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, मैनेज स्पेस और क्लियर कैच। यहाँ पे आप क्लियर कैच टैप करेंगे और ओके में क्लिक करेंगे। तो मैं अभी आपको एड ब्लॉक हुआ है या नहीं वो चेक करके आपको बताऊंगा। ये एड ब्लॉक टेस्ट का एक वेबसाइट है, ये चेकिंग हो रहा है, देख पा रहे हैं यहाँ पे टोटल 150 एड्स थे, जिसमें से 125 ब्लॉक हुए हैं और 25 ब्लॉक नहीं हुए हैं। तो 83% सक्सेस रेट है। तो आप देख सकते हैं ये एड ब्लॉक काम कर रहा है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो देख के आप सीखे होंगे कि कैसे एड ब्लॉक होता है। वीडियो अगर पसंद आया है तो मेरे वीडियो में एक लाइक कर दीजिए। चैनल में अगर नए हो तो ज़रूर मुझे सपोर्ट कीजिए, एक सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।